નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, અતિથિમાં ફરી એકવાર આપનું સ્વાગત છે। Atithi એટલે એવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વ સાથે આપની મુલાકાત કરાવે છે અને વાતો કરીએ છે અંતરંગ। આજે આપણી સાથે છે બિલકુલ કોઈ પણ જાતના વિશેષ પરિચય વગર હાજર કરું છું આ કાર્યક્રમમાં bharti Singh છે। Bharti, आपका स्वागत है कार्यक्रम में।
Thank you so much sir.
सबसे पहले तो Lalli से टल्ली सभी रोल धड़ाधड़ धड़ाधड़ स्टेज पे आते हैं। Bharti जी तो कोई Lalli के नाम से जानता है, कोई टल्ली के नाम से, कोई अच्छे सिंगर है, कोई बोलते हैं कि उनका stand-up comedy खाली आते हैं तो भी लाफ्टर हो जाता है। गुजराती में कहावत है, પુત્રના લક્ષણ પારણામાંથી।
हाँ जी, समझ नहीं आई।
पैदा होता है ना बच्चा तो झूला झूलते ही उसके लक्षण मालूम पड़ जाते हैं। ये लक्षण कब पहचान में आए कि
मैं जब पैदा हुई तो झूला ही टूट गया, तो फिर लक्षण, हाँ बिल्कुल।
अच्छा अच्छा वहीं से मालूम पड़ गया कि ये तो
फिर मेरी मम्मी को पता चल गया ये जहाँ भी जाएगी तोड़ेगी। तो आज भगवान की दया से मतलब परफॉर्मेंस से हम स्टेज भी तोड़ देते हैं।
तोड़ेगी, कुछ ना कुछ तोड़ेगी।
बट बहुत अच्छी मिसाल दी, लेकिन मैं डर गई पहले आपने इतना गुजराती में बोला तो मुझे लगा शायद मुझे भी बोलना पड़ेगा, क्योंकि गुजरात में बैठे हैं ना तो आप लोग को मना भी नहीं कर सकते, क्योंकि अब के बार मोदी सरकार।
हम्म, हम्म। <laughs>
बट लक्षण पहले से पता चल गए थे। मतलब मैं बहुत डिफरेंट थी अपने भाई बहनों से, वो बहुत शांत थे, मैं बहुत कहते ना कि नटखट चंडाल टाइप की थी, और सब किसी से पंगे लेना, बड़े बड़े लोगों से लड़ाई कर लेनी, और स्कूल कॉलेज में भी बहुत बोलना, टीचर से भी लड़ पड़ना, तो बहुत शिकायतें आती थी।
हम्म, हम्म, हम्म,
मेरी मम्मी बोलती थी तेरा क्या होगा, क्योंकि एक तो लड़की थी और नॉर्थ में Punjab में Amritsar छोटे से शहर से हूँ, तो वहाँ पे लड़कियों को बहुत किया जाता कि तू मत कर, इनको एक ही ताना होता है कि मत कर, तेरी शादी नहीं होगी, कल को ससुराल के घर जाएगी तो क्या बोलेंगे वो कि लड़की को कुछ नहीं सिखा के भेजा।
ओके, हम्म,
तो मैं कहती हूँ हो जाएगी जब देखना, ये वो करती थी। बट आज भी मेरी मम्मी बोलती, कहती मैं क्यों बोलती थी तेरे को, क्योंकि मैं बहुत बोलती थी, लोग बोलते थे कि अपनी लड़की को लेके जाओ, हमारे घर बैठ के बातें करी जा रही है। तो मम्मी कहते मत बोला कर इतना, मत बोला कर, तेरे फ्यूचर के लिए बहुत बुरी बात है।
हम्म,
और आज कहती हैं कि मैंने क्यों बोला, आज पूरा देश कह रहा है कि बोलो बोलो, चुप मत रहना, क्योंकि बोलूँगी तो वो भी मेरे फ्यूचर के लिए अच्छा है।
चुप मत हो। हम्म। स्टैंड अप के लिए भी जैसे आपने बताया कि स्कूल में आप बहुत बोलती थी, कहीं झगड़ा भी हो जाता होगा, और मैंने अभी अक्सर अ, देखा भी है कि कहीं ना कहीं जहाँ टैलेंट होता है ना वहाँ वो कभी सहन नहीं कर पाते, कोई भी गलत चीज़ होती है कोई ना कोई अच्छे टोन में या तो मजाक के टोन में कहीं ना कहीं बोल देते होंगे।
जी।
लेकिन स्कूल में कभी भी परफॉर्मेंस की बात आई होगी तो क्या शाई तो थी नहीं कभी Bharti जी?
जी जी।
बिल्कुल भी नहीं, मैं बिंदास बोल देती थी और मैं बहुत ज़्यादा नहीं बोलती थी, बड़ों के आगे तो नहीं बिल्कुल बोलती, लेकिन जहाँ पे गलत हो रहा था मैं टीचर्स को भी बोल देती थी कि ये गलत है।
हाँ। हाँ।
कभी कभी सिफारिश आती है ना कि प्रिंसिपल की बेटी को मेन लीड रखो, प्ले व्ले जो होते थे इसको ये रखो, लेकिन वो जो प्रिंसिपल की बेटी की आवाज़ ही नहीं अच्छी तो उसको कैसे हीरोइन बना दे, है ना।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो वो दूसरे की अच्छी तो मैं मैम वो रख दीजिए, नहीं नहीं उनको रखना, मैम प्ले पिट जाएगा, तो वही बात होती थी, पिट जाता था प्ले।
हम्म। हम्म।
तो लेकिन अभी क्या करें, टीचर भी मजबूर होती थी, प्रिंसिपल को बेटी को लेना पड़ता था। बट कहते ना कि अभी मैं गुजरात में बैठी तो गांधी जी वाली बातें आ रही कि जहाँ भी गलत हो रहा हो बोलना चाहिए आपको, है ना, बढ़ावा नहीं देना चाहिए।
ओके। जी।
तो बोलती थी और आज भी बोलती हूँ, घर भी बोल देती हूँ अगर खाना मेरी।
स्कूल पे तो बहुत बच्चे परफॉर्म करते हैं Bharti जी, बहुत बच्चे परफॉर्म करते हैं। हिंदुस्तान में कोने कोने में कहीं ना कहीं टैलेंट पड़ा हुआ है, लेकिन सही मायने में अगर ब्रेक मिलना वही बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है, क्योंकि टैलेंट एक ऊपर से मिल जाता है, लेकिन जो अपॉर्चुनिटी मिलती है ना वो लकी लोगों को ही मिलती है।
बिल्कुल सर।
तो लकी वो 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 वक्त कब आया था Bharti जी के लिए कि जब वहां से सीधा उनको ब्रेक मिला, रिकॉग्नाइज हुए Bharti जी?
जी आ, वो था सर 2008 28 मार्च, जेट एयरवेज फ़्लाइट, मेरी ज़िंदगी की पहली फ़्लाइट जब मैंने Punjab से बॉम्बे ली थी। आ, और आज 2014 चल रहा है। इन चार पाँच छः सालों में मैं इतनी फ़्लाइट्स इतनी कंट्रीज़ में जा चुकी हूँ, शायद मुझे भी खुद भी गिनती नहीं है। तो जब वो फ़्लाइट मेरी वहाँ से टेक ऑफ हुई थी और जब अनाउंस हुआ था कि हम मुंबई पहुँचने वाले हैं, तो तब रात का समय था, मैंने नीचे देखा तो इतनी लाइटें, तो तब मेरे को एक अलग सा ऐसा कहते हैं ना कि शांति मिल रही थी कि जैसे आप बहुत काम करके घर वापस नहीं आते कि अरे आराम से सोएंगे। तो मेरे को मुंबई आके वैसा हो रहा था कि शांति सी क्यों मिल रही है, ऐसा ऐसा क्यों हो रहा है। मैंने Punjab में हम लोग टीवियों में देखते थे भीड़ भाड़ ये फिल्मों में, तो हम सब सोचते हमें नहीं मुंबई जाना इतनी ट्रैफिक, लेकिन मेरे को अजीब सा सुकून मिल रहा था कि हाँ मैं घर आ रही हूँ वापस, ये वो ये, तो वो थी। और आज मेरी वापस 2008,
28 मार्च 2008 की वो मौका किसने दिया था, वही वही मुझे पूछना है आपको।
बिल्कुल वो मौका दिया सर लाइफ ओके नहीं, क्योंकि लाइफ ओके का चैनल का नाम पहले था STAR One, हाँ अभी लाइफ ओके चेंज हुआ है। तो ऑडिशन हो रहे थे Amritsar में,
वो ऑडिशन की बात करें, ऑडिशन में जब जाना था आपको, घर से क्या आया था?
जाना था, तो वो मौके बताया ही नहीं था, बताया नहीं था,
जैसे मम्मी बोल रही थी स्कूल में, अच्छा ओके ओके, दाड़ दे के सीधा पहुंच जाना था।
क्योंकि वो कभी जाने नहीं देते, क्योंकि अभी भी कहीं नॉर्थ में ऐसा होता है कि लड़कियां टीवी पे नहीं, बॉम्बे नहीं जाएंगी, क्योंकि फिल्में देख देख के उनको लगता है कि सारे डायरेक्टर शक्ति कपूर निकलेंगे, छेड़ेंगे हमारी बेटी को, जो कि गलत बात है, है ना। क्योंकि मुंबई में मैंने देखा कि हमेशा टैलेंट की कदर होती है और करती है लड़कियां, गलत काम भी करती हैं, लेकिन उनको पता होता मेरे में टैलेंट नहीं है। तो कपिल शर्मा जिनका भी शो चल रहा है, सुदेश लहरी जो मेरे साथ मेरी कॉमेडी क्लासेस में है, राजीव ठाकुर, ये मेरे टीचर थे। जब मैं कॉलेज में पढ़ती थी तो मुझे यूथ फेस्टिवल की ट्रेनिंग के लिए आते थे, प्ले लेकर आते। तो इन्होंने कहा कि हम लाफ्टर थ्री में आए हैं, लाफ्टर फोर होने वाला है, तू अच्छा बोलती है।
नाउ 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 सवाल यहाँ यही आता है, वही टीचर जो आपकी कॉलेज में आपको पढ़ाते थे, मतलब कॉमेडी के आपको टिप्स देते थे, do you feel that god father is must?
जी। Sir मैं किसी एक बंदे का नाम ले नहीं सकती, मैं बोलूँ कि मेरे गॉडफादर ही हैं, बहुत सारे गॉडफादर हैं, यानी कि मेरे कला के बहुत बाप हैं, जो मेरे अंदर कला है उसके बहुत बाप हैं, तीन चार, सुदेश लहरी, राजीव ठाकुर, कपिल शर्मा। तो मैं इन तीनों को हमेशा श्रेय देती हूँ। और आज भी जब इनके साथ एक मंच पे परफॉर्म करती हूँ और कभी-कभी मेरा परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छा हो जाता है तो अपने आप में थोड़ी शर्म भी आती है कि अरे मेरे गुरु हैं, लेकिन जब उनको देखती हूँ तो इतना प्यार देते हैं, इतना सत्कार देते हैं कि तूने वाकई हमारा नाम रोशन किया।
टांग खींचे की बात बहुत आती है, कैसे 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 क्या कहना चाहेंगे इनके बारे में?
जी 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 सर, कॉमेडी का दूसरा नाम ही टांग खींचना है, और ऐसा नहीं है कि हम दूसरों की टांग खींचते हैं तो अपनी नहीं खींचते। आपने मेरे अक्सर एक्ट्स देखे होंगे, मैं अपने मोटापे पे बहुत बोलती हूँ, है ना।
I am not talking about act, मैं करियर ग्राफ जब आगे कोई जाता है उस वक्त किसी को डिस्टर्ब करना।
जी जी। टांग मेरी आज तक किसी ने नहीं खींची सर, और ना ही मैंने किसी की खींची। मैंने हमेशा लोगों के साथ प्यार किया है, फ्लर्ट किया है, मेरे से शादी कर लो, ये मैंने कभी किसी की टांग नहीं खींची, ना किसी ने मेरी खींची है। जब कोई मेरी खींचेगा तो फिर मेरे भी तो दो हाथ हैं, मैं दोनों टांगें खींच दूंगी।
अभी बात करते हैं आपके जो चालू शो है उसकी कॉमेडी क्लासेस के बारे में। अच्छे दिन वाला टाइटल आपने उठा लिया है।
जी, क्योंकि अभी मोदी जी के, गुजरात के, पूरे भारत के अच्छे दिन चल रहे हैं, तो हमने सोचा, प्रोडक्शन हाउस ने सोचा, चैनल ने सोचा कि अच्छे दिन रखते हैं, क्योंकि ये बहुत एक तो फेमस नाम हो गया कि अच्छे दिन आने वाले हैं। जब रिजल्ट आने वाला था मोदी जी का भी तो, तो बार बार बज रहा था अच्छे दिन आने वाले हैं, तो तब हमने भी सोचा कि हमारे भी अच्छे दिन आने वाले हैं, क्योंकि Comedy Circus बंद हो चुका था, पाँच महीने हो गए थे, और दूसरा काम मिलना, आप कोई जॉब छेड़ो और आपको कोई बड़ी जॉब मिले तो आपके अच्छे दिन आते हैं। तो हमने रखा था वो अच्छे दिन इंस्टीट्यूट, जो भी वहाँ पर आएगा कुछ अच्छा बन के जाएगा, तो इसीलिए अच्छे दिन इंस्टीट्यूट कॉमेडी क्लासेस।
छोटे टाउन, जैसा आपने बताया कि मैं Amritsar जैसे छोटे टाउन में थी, छोटे सिटी में थी, जब बंबई आई फ्लाइट में जा रही थी जेट एयरवेज में, आपने नीचे लाइट इतनी सारी देखी, आप खुश हो गए। मेरा सीधा सवाल आपसे है कि ऐसे ऐसे टाउन में जो टैलेंट पड़ा हुआ है, एक सेंट्रिक हो चुका है मुंबई, क्या छोटे टाउन में, छोटे सिटीज़ में आपको लगता है कि इस तरह से इस टैलेंट को बाहर आने के लिए कुछ, जैसे कि आप उस मकाम पर पहुंच गए छः साल में, क्योंकि बहुत कम लोगों को ऐसा मौका मिलता है कि सिर्फ छः साल में यहाँ से लेके यहाँ तक पहुंच जाए, पूरा हिंदुस्तान, पूरे वर्ल्ड में जहाँ जहाँ हिंदुस्तानी रहते बसते, वो लोग Bharti जी को एक फेस वैल्यू उनकी बन गई है।
जी। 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 जी।
ऐसा मौका जो यहाँ लोकल टैलेंट पड़ा हुआ है उनको भी मिलना चाहिए, कैसे थॉट रखते हैं?
मिलता है सर, मिलता है। हम घरों से बाहर नहीं निकलते सर। अभी हर चैनल आपके घर में थोड़ी आ सकेगा कि क्या बात है सर, बहुत अच्छा करते हैं, केबीसी अगला आप होस्ट करेंगे, बच्चन साहब को नहीं ले रहे, आपको ले रहे हैं। आपको बाहर आके बताना पड़ेगा कि मेरे में टैलेंट है सर।
आपको बताना पड़ेगा, मुझे थोड़ी पता आपको खाना बनाना आता। जिस दिन आप बना के खिलाएंगे तब मैं जानूंगी क्या बात है सर, ढोकला क्या बनाया आपने। तो हम बहुत लकी हैं जो इस सदी में जी रहे हैं। हमारे माँ बाप दादा दादी में बहुत टैलेंट था, लेकिन ऑडिशन का जरिया नहीं था। तब ये सोचती कि हमेशा शम्मी कपूर की बेटी या रणबीर कपूर की बेटी करिश्मा कपूर, करीना को इनको ही चांस मिल सकते हैं क्योंकि वो हीरो हीरोइन की बेटी है, हमें थोड़ी चांस मिलेगा। गलत बात थी। तब ऑडिशन का जरिया नहीं था। आजकल तो छोटे छोटे शहरों में ऑडिशंस के लिए टीम जाती है। अब गांव-गांव में तो चलो नहीं जाती, लेकिन एक जैसे गुजरात है, इसके आसपास जैसे हम अहमदाबाद में बड़े शहर में है गुजरात के, तो कच्छ, गांधीनगर, ये राजकोट, तो ये वाले लोगों को मौका मिलता है कि आप यहाँ पर आकर ऑडिशन दो। टीवी पे लगातार ऑनलाइन पे हम चैट करने बैठ जाते हैं, इतनी एड्स साथ में चल रही होती हैं, हमने कभी वो नहीं देखी कि अगर आपको सिंगिंग का शौक है, कॉमेडी का शौक है, नाचने का शौक है, एक्टिंग का शौक है, तो ये शो आपके लिए आ रहा है। हम डरते हैं कि नहीं,
लोगों को बाहर आना चाहिए, अपना टैलेंट जो है उनको सीधा सामने जाना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
यहाँ रोकूंगा, वक्त हुआ छोटे से ब्रेक का। દર્શક મિત્રો, વિરામ બાદ વાત કરીશું Bharti સાથે બીજા તબક્કાની।
हाय, मैं हूं आपकी प्यारी सी मोटी तगड़ी Bharti Singh और जीटीपीएल के सारे दर्शकों को मेरी तरफ से यानी कि Bharti Singh की तरफ से 85 केजी की हैप्पी दिवाली।
વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ Atithiમાં Bharti Singhજી સાથે વાત। Bhartiજી,
जी
कॉमेडी सीधी नहीं बनती, कॉमेडियन बचपन से पैदा नहीं होता।
जी जी
ज़्यादातर देखा गया है कि अपनी ट्रेजेडी को छुपाने के लिए लोग कॉमेडी का इस्तेमाल करते हैं।
जी
जितने भी, चाहे stand-up-comedy आर्टिस्ट हो और भी कोई भी कॉमेडियन हो, उनके पीछे एक दर्द छिपा हुआ होता है। बचपन की उनकी जो भी तकलीफें थी, कहीं छुपाने की <coughs> कोशिश इस हंसी में रहती है।
जी।
Bharti जी को भी बचपन में पिताजी का साया खो दिया था उन्होंने, तकलीफें बहुत बहुत दिक्कतें आई थी। मैं इसलिए सवाल पूछ रहा हूं क्योंकि आपका जवाब इस जो जनरेशन है जो कि तकलीफों से डर जाते, कहीं और कदम उठा लेते, उनके लिए सुनना चाहूँगा क्या क्या तकलीफें थी, खास ऐसी जो बातें जो शायद आज तक Bharti जी ने कही नहीं है।
तकलीफ़ें बहुत थी, लेकिन कुछ साल मुझे पता ही नहीं चला क्योंकि मैं 2 साल की थी जब मेरे फादर एक्सपायर हुए थे। तो बच्चा बहुत छोटा होता है, उसको पता भी नहीं होता कि उसको पता मम्मी है, डैडी है, ऐसा पता होता है। मैंने अपने फादर का प्यार देखा ही नहीं। मैंने माँ बाप भाई बहनों में मुझे लगता था कि शायद मम्मी होती है और 2 भाई बहन होते हैं, सबके ऐसा ही होता है। फिर जब धीरे धीरे बड़ी, अरे पापा के साइन चलते हैं, फिर पापा के साइन होने चाहिए, आपके नहीं है फिर मम्मी के करवाओ। तो धीरे धीरे पता लगा कि हाँ भी ये चीज़ें होती हैं। और मेरे से ज़्यादा तकलीफ़ें मेरी मम्मी ने और मेरे भाई बहन ने सही है, क्योंकि वो तब बड़े थे, मेरी हर इच्छा पूरी करते थे। जब हम छोटे थे आज दिवाली आ रही है, कितनी बाज़ारों में रौनक लगी है, मैं इतनी एक्साइटेड हो गई, ये इंटरव्यू देना है, कल शूटिंग करनी है, फिर घर वालों के साथ दिवाली मनानी। तब तब ऐसा लगता था हाई क्यों आ रही है दिवाली, रक्षाबंधन क्यों आ रही है, होली क्यों आ रही है, क्योंकि बच्चे होते हैं कि फेस्टिवल मनाओ, पैसा हो, गाड़ी हो, या कपड़े हो या मिठाई हो, तब तो कुछ था ही नहीं। मम्मी जहाँ पे काम करते थे वहाँ से एक मिठाई का डब्बा मिलता था, उसी से लक्ष्मी पूजा होती थी, क्योंकि खुद का डब्बा खरीदने के लिए मिठाई का तब भी पैसे नहीं थे, तो इंतज़ार करते थे। तो फेस्टिवल आते थे, मैं घर से निकलती नहीं थी, होली वाले दिन या दिवाली में अंदर ही बैठी रहती थी और अपने आप को कोसती थी, अपने से ज़्यादा भगवान को कोसती थी कि हमें गरीब क्यों बनाया, क्योंकि बाकी के बच्चे सब देखते थे, अच्छी अच्छी फ्रॉक्स डाल के घूमते थे, मिठाइयाँ, इतने पटाखे चला रहे होते थे, हम खिड़की में से वो पटाखे चलाते थे, मैं उन्हीं पटाखों में खुश हो जाती थी कि अरे मैं लूँगी तो ये करूँगी। तो बहुत सारी मुश्किलें देखी हैं और मैं अपनी फैमिली को भी देखती हूँ ना आज, तो जो पहले निकल गया मैं शायद अभी भगवान करे कि ऐसा कभी दोबारा वो दिन ना आए वापस, मैं उनको कभी वो दिन नहीं दिखाऊंगी, क्योंकि मैं आ, शायद बोलना नहीं चाहिए लेकिन आपको बोल रही हूँ क्योंकि आपने इतने पर्सनल सवाल पूछे। थर्टी सिक्स आवर हो गए सर मैं सोई नहीं, एक घंटा सवा एक घंटा जो फ्लाइटों में आए गाड़ी में उसी में सोई मैं, क्योंकि मेरे को मेरे घर वालों के अच्छे दिन आए हैं और मेरे को अच्छे दिन ही रखने हैं। क्योंकि जब मैं छोटी थी मुझे नहीं पता उन्होंने कितना स्ट्रगल किया मेरे लिए, क्योंकि बच्चा तो खाना मांगता ही है ना, उसको थोड़ी बोलेंगे कि बेटा पापा नहीं है, मम्मी कमा रही है तो आज एक रोटी खा लो, मेरे को तो दो ही खानी है। तो वो उनको दिन वो दोबारा नहीं दिखाना चाहती, इसीलिए वो एसी में अपने अपने अलग अलग कमरे में सोएं, इसीलिए मैं थर्टी सिक्स आवर्स जागी हूँ, क्योंकि मुझे इतना काम मिल रहा है और मुझे काम करना है उनके लिए। मेरा फंडा है पतंग एक बार उड़ती है, अब वो पतंग उड़ा के दोबारा उतनी नहीं उड़ा सकते। अभी मेरी पतंग बहुत उड़ी है तो मेरे को पकड़ के रखनी है, होल्ड करनी है, ऐसे नहीं कि पकड़ना तू जरा मैं ये खाना खा लूँ, मेरे को अपनी पतंग होल्ड करनी है, क्योंकि एक बार पतंग उड़ती है तो नीचे ज़रूर आती है। तो अभी चढ़ी हुई है।
Mummy is the strongest lady.
बिल्कुल, मैं आज भी
मेरे हिसाब से आपकी जिंदगी में मम्मी है जो स्ट्रॉन्गेस्ट लेडी, आप उनको अवार्ड देना चाहेंगे, लेकिन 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 इस स्ट्रॉन्गेस्ट लेडी को सबसे उनकी आंखों में सबसे ज्यादा दर्द कब देखा था?
सब कुछ देना चाहूंगी, मेरी सांसें भी उनको दे दूं तो वो भी कम है।
जब आप भी मतलब टूट गई।
अक्सर देखती हूँ सर, अक्सर देखती हूँ दर्द। जब मैं सुबह पाँच बजे घर आती हूँ थकी हुई, बहुत दर्द हो रहा होता है मुझे, लेकिन मैंने आज तक मेरे को इतना बुखार भी होता मैं कभी नहीं बोलती मम्मी को कि मुझे बुखार है, क्यों ऐसा तेरा, क्योंकि वो माँ है ना, उसके अंदर से निकली, उसको पता चल जाता है तेरा मुंह ऐसा क्यों, आंखें लाल है, तो मैं बोलती नहीं रात भर जागी हूँ पक्का, तो उसको लग जाता कि बुखार है मेरे को। तो अभी भी वो दर्द देखती हूँ, उनको लगता है कि मत कर तू, बहुत है हमारे लिए, तू आ जाया कर घर वापस, रात की शूटिंग मत किया कर। उनको बोलो कॉमेडी क्लासेस वालों को कि रात के एक एपिसोड शूट कर ले, दो ना करें, तू आ जाया कर वापस, नहीं चाहिए हमें, जब गरीब थे सब मिलके खाते थे, आज पैसा आ गया है थोड़ा, तू किधर खाती है, हम लोग किधर खाते हैं, तू कभी खाती ही नहीं है। तो अभी भी वो थोड़ा दर्द देखने को मिलता है, लेकिन मतलब मेरी आंखों में जो चमक है, खुशी है, उनको देख के वो ऐसी ही रहनी चाहिए। चलो मम्मी को थोड़ा बहुत दर्द मेरी वजह से होता है तो वो जायज़ है, क्योंकि मेरे को
मम्मी सबसे ज्यादा खुश कब हुई थी?
मम्मी सर
सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा खुशी कब देखी थी उनकी आंखों में?
जब मुझे पहली बार उन्होंने स्टेज पे परफॉर्म करते देखा था और वो मेरे सामने बैठी थी, तब मैं जब परफॉर्म करी थी, मैं अपनी मम्मी को देख रही थी तो मुझे लग ही नहीं रहा था कि मेरी मम्मी बैठी है, मुझे लग रहा कोई छोटा बच्चा बैठा। इस तरीके से वो तालियां बजा रही थी ना कि मतलब एक होता है कि हम ऐसे बजाते, वो ऐसे थे, मतलब उनको पता नहीं चला था कि कैसी बज रही ताली। तो मैं बाद में कहती, मैं कहा मम्मी आपको क्या हो गया था? कहती मुझे खुद नहीं पता। तो वो खुशी थी। आज भी सर आ, मैं कोई भी चीज़ परफॉर्म करती हूँ, चाहे बच्चन साहब के साथ करना हो चाहे शाहरुख खान के साथ, मैं बैक स्टेज कभी भी भगवान को याद नहीं करती। मैं हमेशा आंख बंद करके अपनी मम्मी का चेहरा देखती हूँ, क्योंकि मैंने भगवान जिंदा जागता नहीं देखा, मैंने मूर्तियों में देखा है। जो मेरा भगवान है, मेरी मम्मी, उनको मैं रोज देखती हूँ, उनको हाथ लगाती हूँ, मेरे को प्यार करती हैं, मेरी केयर करती हूँ, मेरे लिए बहुत कुछ करती हैं। तो मैं आज भी बैक स्टेज जब करती हूँ तो मैं अपनी मम्मी को देखती हूँ, फिर मैं जाके भगवान को सोचती हूँ कि भगवान तू संभालना। पहले अपनी मम्मी को देखती हूँ फिर भगवान को।
ओके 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 एक कैरेक्टर जब आपका Lalli का कैरेक्टर जो है मेरे हिसाब से सबसे पहले इस्तेमाल किया जितने भी प्रोड्यूसर थे, जो भी आपके डायरेक्टर होंगे स्टेज पे, या तो आपके जो भी टीचर्स थे, आपने बताया कि लहरी साहब है, कपिल जी है, Lalli का कैरेक्टर आपने उनको दिया था या उन्होंने कहीं से बताया कि आप एक छोटे बच्चे का करिए, या तो वो Lalli का कैरेक्टर ढूंढने के लिए किसको आइडल बनाया था आपने? क्या आजू बाजू पड़ोस में?
वो सर मिस्टर राजीव ठाकुर हैं जो Comedy Circus में आते थे, वो मुझे करवाने आते। तो एक बार मैं बच्चे की आवाज़ में बात कर रही थी तो वो ना बाहर खड़े थे, उन्होंने बोला मैं पंद्रह मिनट में आता हूँ, तुम लड़की हो सारी रिहर्सल करो। तो हम मस्ती कर रहे थे, मैं बच्चे की आवाज़ में सबको छेड़ रही थी, आंटी इधर आ जाओ प्लीज़, ये कर लो। तो वो ना खड़े थे, तो वो एकदम आए, कहते ये कौन बोल रहा था बच्चे की आवाज़ में? तो सब डर गए, मैं बोली नहीं कि मैं बोली है। कहते बताओ कौन बोल रहा था ऐसी आवाज़ में? तो एक लड़की ने बोल दिया मैडम सर ये बोल रही थी। तो कहते तू बोल रही थी। मैं इतनी डर गई, मैं क्या, उन्होंने कहा रिहर्सल करो और मैं क्या कर रही थी। फिर मैंने आवाज़ निकाली, कहते ये वाला करेक्टर करेगी अभी तू। फिर वो मैंने परफॉर्म किया इंटर यूनिवर्सिटी में, तो मैं फर्स्ट प्राइज़, फिर मैं नेशनल तक पहुंच गई Lalli की आवाज़ से। और जब लाफ्टर चैलेंज में परफॉर्म किया तो डायरेक्टर ने पूछा आपको कुछ करेक्टर आता है, कोई बुढ़ी बुढ़ी कर सकती हैं आप, कोई बच्चा बच्चा? मैं कहा सर वो बच्चे की आवाज़ निकाल दी। तो मैंने किया, कहते परफेक्ट ये करो। पहले एपिसोड में किया, उसके बाद सिद्धू जी हर बार में बोले ओए Lalli कितने है, Lalli कर Lalli कर। तो मेरे को Lalli करना पड़ता था। अभी भी कई जगह पे जाती हूँ शोज करने, तो कईयों को नहीं मेरा नाम पता, गाँव वाँव में जाती हूँ तो कहते अरे Lalli आ गई। तो कभी कभी डर लगता है शादी के कार्ड में Lalli ना छप जाए, बट Lalli मैं ही हूँ बचपन की। कहते हैं ना लड़कियों को कम बोलने दिया जाए, चल अंदर चल तू, दुपट्टा कहाँ है, लड़के आ रहे हो, बोलना नहीं, कम बोला कर। तो अभी Lalli बहुत बोल रही है।
इस Lalli जी से बात करेंगे, उनके बारे में ही बात करेंगे। वक्त हुआ है छोटे से ब्रेक का। દર્શક મિત્રો, વિરામ બાદ ફરી એકવાર અંતિમ તબક્કાની વાતો Bharti સાથેની.
हाय, मैं हूं आपकी प्यारी सी मोटी तगड़ी Bharti Singh और GTPL के सारे दर्शकों को मेरी तरफ से यानी कि Bharti Singh की तरफ से 85 केजी की हैप्पी दिवाली।
વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં. અંતિમ તબક્કાની વાતો ભારતીજી. ભારતીજી
जी सर।
कॉमेडी आपने बताया कि Lalli जी का कैरेक्टर आपने कहीं छोटे बच्चे की आवाज़ निकाल रहे थे और पहचान लिया और बताया कि ये आवाज़ हमें चाहिए और आने वाले दिनों में वही एक पहचान बन गई।
जी।
ये Lalli जी की आवाज़ कॉमेडी,
अब Lalli जी मत बोलिए, वो Lalli बच्ची है तो Lalli बोलिए फिर हम।
चलो बच्ची को Lalli के हिसाब से बताए, वो आवाज़ के साथ साथ कॉमेडी, स्टेज परफॉर्मेंस, ये पिस्टल का कहां से शौक किसी ने घुसा दिया था, आर्चरी और पिस्टल का?
<laughs> सर पता नहीं क्यों, अ, जितना भगवान ने मोटापा दिया है, शायद दो तीन टैलेंट एक साथ डाल दिए, तो थैंक यू सो मच। ये भी एक मजबूरी थी सर राइफल शूटिंग, क्योंकि अ, आपको मैंने बताया जैसे आपने मेरी लाइफ जान ली पूरी कि कैसे फैमिली बैकग्राउंड कैसा था, कितना पैसा था, तो पढ़ने का तो शौक़ नहीं था, लेकिन कैंप वैम्प एनसीसी होती है ना तो बहुत शौक़ थे और बड़े कॉलेज में एडमिशन लेने के बड़े इच्छाएँ थी। तो एक टीचर ने कहा कि आप हमारे कॉलेज में एडमिशन लेंगी, आप एनसीसी में मैं शूटिंग करती थी, वो अच्छी हैं। तो मैंने कहा कि मैम हमारे पास तो इतने पैसे नहीं हैं आपके कॉलेज के लिए। बोले आप अपने सर्टिफिकेट दिखाओ, तो मैंने दिखाए स्पोर्ट्स के, मेरे मेडल वेडल थे, तो उन्होंने मुझे फ्री, अ, पढ़ाया आपने, और मैं राइफल शूटिंग करती थी वहाँ पे, और मतलब वो मजबूरी थी मेरी क्योंकि मुझे फ्री पढ़ना था तो मुझे मेडल लाना था। तो करते करते वो मजबूरी, शौक, पागलपन बन गया कि मैं इतनी हो गई कि मेरे को लगे कि मैं अपना घर बेच दूँ, मेरे को मम्मी मेरे को राइफल ले दे, ऐसा हो गया। तो करते करते मेडल आते रहे क्योंकि मुझे पढ़ना था आगे तक। फिर राइफल शूटिंग एक कॉलेज ने एक और गेम इंट्रोड्यूस की, आर्चरी, तीरंदाजी, उसमें भी मेरे पास दो तीन मेडल हैं। तो भगवान को हाथ जोड़ के दिन रात यही बोलती थी कि भगवान शूटिंग में आगे निकलना, शूटिंग में, तो भगवान कहते चढ़ जाओ स्टेज पे, ये शूटिंग पे आगे निकलो।
ठीक है, आ, आ, हिंदी मूवी समझ समझे वाली बात है, पंजाबी मूवी समझे वाली बात है, Bharti ने कन्नड़ मूवी कर दी थी, क्या हो गया था अंगड़ वंगड़ वो उसके उसके बारे में कुछ लाभ?
नहीं नहीं मूवी नहीं की सर, डांस किया उसमें, एक गाना किया था।
हाँ हाँ हम्म
आ, वो मेरे पास आए, कहते हमें कन्नड़ मूवी कर रहे हैं, पहले तो मेरी हंसी निकल गई। मैं क्या कन्नड़ से मेरे को आती नहीं, कहती नहीं आपको बोलना नहीं, आपको सिर्फ हमें आइटम सॉन्ग कराना। तो मेरे को एकदम आइटम सॉन्ग सुना तो मेरे को छोटा घाघरा छोटी चोली नजर आई। मैं क्या नहीं भाई ये तो तो मेरे को सूट नहीं करेगी किसी पतली लड़की को। नहीं कहते अब शादी का गाना है और मस्ती वाला है और ऐसे कोई कपड़े नहीं है, आपके कपड़े फुल है, घाघरा चोली फुल है। मैं क्या अच्छा, तो मैं गई और नाचने का मुझे बहुत शौक है। मैंने आपको पता हमारा भी थोड़ा गुजरातियों वाला ही हिसाब है, पंजाबी खाने और नाचने में बहुत शौक वो तो होता है। हमें तो नाचने को ना मिले तो भाई की शादी कर देते हैं कि चलो भी नाचने को मिले। तो मैं जब गई दो दिन में उनको गाना निकालना था, तो मैंने पहले गाना याद किया एक दिन पूरा अपने होटल में बैठ के, कन्नड़ मन्नड़ जो भी, लेकिन मैंने उसमें बड़ा झोल किया। मैंने हाथ ऐसे ऐसे करके वो वर्ड जो मुश्किल थे वो निकाल दिए। और जब मैंने टीवी पे देखा एडिट वेडिट करके, तो वो तो मेरे को एकदम पूरा उन्होंने प्रभु देवा बना दिया, सक सक करके, बहुत अच्छा किया। और डांस की तो मैं वैसे ही शौकीन थी, इसलिए मैंने हाँ बोल दिया। मूवी का आता कि मूवी करो तो मैं नहीं बोलती, क्योंकि मेरे को है कि आधी चीज़ नहीं करनी अगर आती है, अभी मेरे को मराठी मूवीज़ के बहुत ऑफर हैं, लेकिन मेरे को मराठी आती नहीं तो मैं नहीं, मैं कहा जब आएगी तो मैं करूँगी, सारी चीज़ें करूँगी, शादी भी करनी है, बच्चे भी करने हैं, सीरियल भी करने हैं, फिल्में भी करनी है, लेकिन वक्त आने में, क्योंकि दो पैर है एक ही जगह पे खड़े रखने मुझे, एक इधर और एक इधर बाहर बेड पे रखूँगी तो गिर जाऊँगी।
हम्म। कॉमेडी के साथ साथ कभी कभी ऐसा लगता है कि Bharti जी में खुद में इतना टैलेंट भी है, लेकिन कहीं वो वो बाकी टैलेंट कहीं बाहर नहीं आ रहा है, ऐसा कभी अंदर दर्द महसूस होता है?
हाँ सर, मुझे सिंगिंग का भी बहुत शौक है, लेकिन मेरा गला ख़राब रहता है हमेशा, तो मैं नहीं चाहती कि मैं रानी मुखर्जी थोड़ा रहता है, क्योंकि इस वजह से रहता है कि दिन रात शूटिंग करते सोते डेढ़ घंटा तो गला कहाँ से ठीक होगा। मुझ- और मेरे में कोई टैलेंट नहीं है, बस मैं सारे कहते हैं थोड़ा रिदम में नाच लेती हूँ और अच्छी कॉमेडी कर लेती हूँ बस।
गाने का शौक है अ, अंतिम अंतिम क्योंकि बहुत सारे हमें सीन्स भी दिखाते हैं, दिखाने आपके कॉमेडी सीन्स, हमारे व्यूअर्स को वक्त भी अ, शायद हमारे पास कम है। एक अच्छा सा आपका फेवरेट गाना जो आपको बहुत ही पसंद है हमारे व्यूअर्स के लिए, this is the last performance हमारे इस शो के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल, मेरे को आ, <laughs> वैसे तो सारे गाने पसंद है जिसकी बीट्स अच्छी हो, लेकिन अभी रिसेंटली जो आ, अभी एक साल पहले मूवी आई रामलीला, तो नगाड़े संग ढोल मुझे बहुत अच्छे लगते हैं और मैंने बहुत कोशिश की वैसा नाचने की, लेकिन मैं नाच नहीं पाई। लेकिन अगली बार जब आपको इंटरव्यू दूंगी तो पूरा नाच के भी दिखाऊंगी। वैसे
गा के अभी सुना दीजिए थोड़ा।
<clears throat> गाना नहीं आता पूरा, आधा आप गाओ आधा मैं गाती हूँ।
થોડા આપ શરૂ કરીએ.
हाँ, कैसा था वो? हाँ, दिन तना दिन तना आजा अब कैसा पैरों से बेड़ी जरा खोल, नगारे संग ढोल बाजे ढोल बाजे। तो बहुत अच्छा गाना है, अगली बार मैं आपको पक्का नाच के बताऊंगी और इनको भी साथ में नचाएंगे हम।
દર્શક મિત્રો, અત્યારે આ સમય થયો છે આમનાથી વિદાય લેવાનો. અંતિમ તબક્કામાં જોઈશું આપણે ભારતીજીના બેસ્ટ કોમેડી સીન્સ.
मोनी को मोने गए, बाकी जो बचा था काले क्यों ले गए।
<laughs>
नमस्ते सभी को, मैं Lalli डॉटर ऑफ सुरिंदर तबले वाला। <laughs> ईंट तोड़ ली मैंने।
नहीं नहीं, ईंट मत मारना, बहुत लगेगी मुझे।
नहीं लगेगी बदतमीज, मेरा निशाना बहुत अच्छा है, तुझे दर्द होने से पहले तुम्हारी डेथ हो जाएगी।
Thank you very much Bhartiji, बहुत बहुत શુક્રિયા.
Thank you so much sir, thank you.
દર્શક મિત્રો, આ હતી વાત ખાસ મુલાકાત ભારતીજી સાથેની. ફરી મળીશું નેક્સ્ટ એપિસોડમાં એક નવા Atithi સાથે. ત્યાં સુધી રજા આપશો. નમસ્કાર. Thank you very much, thanks again.